गड़ा खोद कर दबा दिये इनको बाहर निकालने पर क्या होगा यह एक बंदा ऐसे बूसरा बंदा देखिए यह जो इनको लेप लगा करके गड़े में दबाया जा रहा है अब आप यह सोच रहे होगे कि इस तरह से क्यों दबाया जा रहा है परन्तु इससे काफीन के रहा है कि अंदर लगों को सोख लेती है अब आप देखोंगे मैं डोक्टर संदीप पाचरिया योगवा प्राकर्थिक चिकित्सक आज आपको बिल्कूल लाइब दिखा रहा हूं कि किस तरह से देखिए जो है इनको पहले लेप लगाया जा रहा है फिर इनको अभी मिट्टी के इस गड़े के अंदर दबा दिया जाएगा और जब इनको निकाला जाएगा तो काफी रोगों में नीचे हो जाएंगे थोड़ा हां नीचे हो तो किस तरह से देखिए इनको दबाया जा रहा है इस तरह से मिट्टी के अंदर बहुत ही ओस्दिया गुन होते हैं अमेरिका के अंदर भी है बिल्कुल प्रूफ हो चुका है इनको इसकी चिकित्सा भी नहीं में छुपी हुई है यह देखिए अब इनको जब दबा करके जब बाहर निकाला जाएगा इसका टाइमिंग मैं बताऊंगा आपको तो इसमें बड़े जबर्दस लाब होने वाड़े हैं जिनको शरीर के अंदर एक्स्ट्रा गर्मी बड़ी हुई है हीट रहती है बोड़ी के अंदर हाथ-पाउं में जड़न रहती है हाथ-पाउं से बिल्कुल यह दिखा रहा हूं अपने सस्तान के उपर जो है होते हुए इनको किस तरह से पूरा जो है ढख दिया गया है मिटी से यह ओस्दिय मिटी है यह मिटी भी एक विशेश तरह की होती है कहीं ऐसा नियावी गंदगी वाली मिटी में नहीं हमने दब है तो इस तरह स पहले पुरातन टाई में किसी को सांप वगेरा काट जाता था तो इसको इसी तरह से गड़े में दबा देते थे क्योंकि मिटी के अंदर वो सारे गुण होते हैं वो ओस्दिया चिकित सा होती है कि जिससे जो है वो पूरा हो कर लेती है देखिए हमने इसके सर मिटी लगा इसको पूरा तरह से जो अभी डख दिया जाहेगा इस तरह से इसको भी डख दिया जाएगा इस तरह से यह देखिए के यह कहीं सालों से हम करा रहे हैं यहाँ और जिकी भी हमने कर दो सीटंग आज इनको दूसरी बार मिट्टी में दबाया गया है और ये खुद भी बताएंगे आपको इनको कितना आराम आया है जब इनको निकला जाएगा तो ये खुद भी बताएंगे कि मिट्टी में दबने से इनको कितना ज्यादा लाब हुआ है पर सिटिंग में इनको कितना लाब आया था वो भी साइक सारा दिखा जाएगा बता जाएगा और इनको जो मैं रोग बता रहा हूं जैसे पूर्सों के कुछ सेक्ष्वल डिसोडर के भी रोग होते हैं तो उनके अंदर भी है बहुत अच्छा काम करती है और जो आप यह पूरा देख रहे हो तो इस तरह से इस तरह से है पूरा दबाना उता है गट्टे के दर अब यह इनसान जो है पूरे का पूरा जो है दब चुका है गंडे के अब इससे यह देखिए मिट्टी के अंदर पूरा इसको दबा दिया गया है इनको बाहर निकालने पर क्या रिजल्ट दिखेगा आपको अभी डेमस्टेशन दिखाएंगे इनकी बोडी कैसे रियक्ट जो इनके रोग थे शरीर में वह कैसे रियक्शन उनका दिखेगा कित देखिए कि यह देखिए कि ये देखिए शरीर के वाधपित कफ में कैसे काम करता है यह सरीर के तीन दोस्तों को mat milliards सब्सक्राइब गटर्वाएब दबाया है इनको जो है दो फिट की घराई में दबा देना है और इतनी तो दो तो तिन तिन चरिंच जो है दब जानी चाहिए ताकि मिट्टी के पूरे संपरक में पूरी की पूरी बोड़ी आ जाए तो अब मैं इन में से आज एक पेसेंट की जो है यह दूसरी सिटिंग है अब यह आपको इसमें से निकल करके बताएंगे कि किस तरह से इनको कितना लाब हुआ है थोड़ा सा इनको करो पहले इनको पर ले जी दोनमें पेसेंट बताएंगे यह तो हमने एक डाइमो के तोर पे आपको जो है तरीका दिखाया है आज इनकी दूसरी सिटिंग है यहा यहां से तो नेरे हो जैसे बहुती ज्यादा गर्मी महसूस होती थी औरялर्डी दे सकती आपको और झाली थरैपी तो मेरे को बहुत ज्यादा आराम मिला और बहुती मतलव तंदोरस्ती थी चीज़ को और मेरे को बहुत ही फायदा मिला इस त्रेप बिकराने से तो यह प्रोबलम जा पूर्सों की जो चीज़ को आपको खीचाव भी मैसूस हो रहा था इसमें जैसे रोग चूसने लग रही हो मिटी इस तरह से बलड चर्कूलेशन जीसे चलता है मूव थोड़ होता है अमेज तरह लग रहा था कि एक थंड़क में मिल रही है वोडी में धंड़क मैसूस कर रहे थे जी ठीक है यह देखिए यह मिटी जो है इसका लेप एक विशेश त्यार जैसे त्यार होता है इसमें जो है नीम गंदक काफी चीजे जो है हमने मिला करके लेब त्यार करते है इसको तो ये पूरे सारे चरम रोगों को बलड इनफेक्शन को सारे रोगों को जो है दूर कर देता है जी